करोना वायरेस संकरमन के लोगडाउन के बीच भारती रेलवे ने बड़ा फैसला लिया है। रेलवे एक जून से सौ जोड़ी यात्री ट्रेने चलाने जा रही है। यानि लोगडाउन में फसे लोगों को राहत देने के लिए रेलवे एक जून से 200 ट्रेनों अप एंड डाउन का संचालन रिज्यूम करने जा रही है। भारती रेलवे का ये फैसला गाजीपूर के लोगों के लिए बड़ी राहत की खबर लेकर आया है। भारती रेलवे ने जिन 100 जोड़ी ट्रेनों को चलाने का फैसला लिया है उनमें गाजीपूर की दो ट्रेने भी शामिल हैं। आप इन ट्रेनों के लिए अपनी यात्राओं का प्लान अभी से कर लें। इसके लिए आपको इन ट्रेनों से जुड़े नए नियमों को जानना भी जरूरी है। इन ट्रेनों में जनरल कोच यानि कोई भी अन्रेजर्वड कोच नहीं होंगे। मतलब ये की बिना रेजर्वेशन यात्रा नहीं कर पाएंगे। जनरल कोच के लिए भी रेजर्वेशन होगा और लोगों से सेकंड सीटिंग 2S का किराया वसूला जाएगा। बिना सीट कोई यात्रा नहीं कर पाएगा। केवल गन्फर्म टिकेट के यात्री ही इन ट्रेनों से यात्रा कर पाएंगे। इसके अलावा टिकेट केवल ONLINE या अब से ही बुक हो पाएगा। काउंटर पर नहीं ट्रेनों पर चड़ने से पहले यात्रियों की स्क्रीनिंग होगी और केवल उन्हीं यात्रों को इजाज़त मिलेगी जिनमें संक्रमन के लक्षन नहीं दिखेंगे यात्रियों को उनके स्टेशन पर पहुँचने के बाद उस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के हेल्थ प्रोटोकॉल का पालन भी करना होगा ट्रेनों में यात्रियों को चादर, कंबल और तकिये नहीं मिलेंगे यानि अगर आपको ये चीज़े चाहिए तो घर से ही लेकर जानी पड़ेंगी दिव्यांगे जनों की चार कैटेगरी और मरीजों की 11 कैटेगरी के लिए इन टेनों में भी रियायत मिलती रहेगी स्टेशन पर एंट्री और पूरी यात्रा के दौरान सारे यात्रियों को फेस कवर या मास्क लगाना पड़ेगा यात्रियों को स्टेशन पर कम से कम 90 मिनट पहले पहुंचना पड़ेगा ताकि उनकी धर्मल स्क्रीनिंग हो सके गाजिपूर की ऐसे ही खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं